Hey guys, welcome back to Coursity. Today we'll be learning about uh, center state relations. Uh, ये चैप्टर हम टू पार्ट्स में करेंगे सो that अच्छे से कवर हो जाए। तो फर्स्ट पार्ट में हम कवर करेंगे Administrative एंड Legislative Relations. ठीक है, तो Legislative एंड Executive लेवल पे हमारे Centre और State में Relations कैसे हैं वो इसमें कवर करेंगे। फाइन। और नेक्स्ट पार्ट में हम Financial Relations और जो जो भी रिफॉर्म्स आए, कमीशंस बने, वो सारी चीज़ें, रेजोल्यूशंस पास हुए, वो कवर करेंगे। ठीक है, तो फर्स्ट क्या होता है कि तीन Legislative, Executive और फाइनेंशियल डिवीजन में इसको डिफाइन किया हुआ है इस चैप्टर को, centre and state division of power. ठीक है, तो Legislative जो है वो आर्टिकल दो सौ पैंतालीस टू दो सौ पचपन है और इलेवेंथ पार्ट में कवर होता है। तो Administrative और Legislative इलेवेंथ पार्ट में कवर होते हैं और फाइनेंशियल डिफरेंट पार्ट में कवर होता है इन the Constitution. ठीक है, तो आर्टिकल दो सौ पैंतालीस टू दो सौ पचपन में क्या क्या इस एस्पेक्ट्स हैं जो Centre State Relations को स्ट्रॉन्ग करते हैं Legislative लेवल पे। जैसे एक तो टेरिटोरियल एक्सटेंट पढ़ेंगे कि Centre का कहाँ तक है और State का कहाँ तक है, Distribution कैसे है Legislative फंक्शंस की, और Centre का कंट्रोल State के ऊपर कैसे है, how state dominates over the prevails over the state. और पार्लियामेंट्री Legislative मतलब पार्लियामेंट्री लेवल पे कैसे State फील्ड में वो इनैक्ट कर सकता है, कैसे पार्लियामेंट जो एक्ट और लॉज इनैक्ट करती है वो State के लिए ऑब्लिगेटरी होते हैं नहीं होते हैं। उसके बाद हमारे पास Executive एंड Administrative लेवल पे दो सौ छप्पन से दो सौ तिरसठ तक Articles हैं पार्ट इलेवन में ही। तो इसमें है distribution of executive powers, obligation of states और सेंटर्स के क्या क्या उनकी ऑब्लिगेशंस है, Centre कैसे डायरेक्शंस दे सकता है State को, वो कितनी बाइंडिंग होती है कितनी नहीं, mutual delegation of functions, cooperation between the centre and states, वो कैसे कॉपरेट करते हैं, State कैसे एडवाइस ले सकता है Centre से, all India services, public service commissions, जो भी हमारी ये I A S के लिए हम प्रिपरेशन कर रहे हैं तो उसमें ये कवर होता है Executive और Administrative Relations में। हम all India services I A S के लिए पढ़ते हैं, ठीक है, तो उसमें हमारा Indian Administrative Services, तो एडमिनिस्ट्रेशन कैसे चलता है उसके बारे में, Relations ड्यूरिंग इमरजेंसीज में पता है कि इमरजेंसी के ड्यूरिंग कैसे होता है कि हमारी जो फेडरल नेचर है वो अचानक से यूनिटरी पावर में आ जाती है, Centre के पास सारी पावर सेंट्रलाइज हो जाती है, तो उस टाइम पे क्या क्या Relations Centre और State के बीच में बनते हैं वो सारी चीज़ें पढ़ेंगे। एक्स्ट्रा कॉन्स्टिट्यूशनल डिवाइसेस भी कुछ कुछ हैं कि कैसे कुछ डिफरेंट अथॉरिटीज़ कौंसिल्स बनाई जाती है जो Centre की तरफ से होती हैं और State को डायरेक्शंस देती है। ठीक है, और फाइनेंशियल के बारे में नेक्स्ट चैप्टर में, नेक्स्ट पार्ट में कंप्लीट करेंगे।
और एक पॉइंट है कि जो जुडिशियल पावर है, जुडिशियल पावर को हमने डिवाइड नहीं किया है हमारी Constitution में, तो Constitution में जुडिशियल पावर को इंडिपेंडेंट रखा है और प्लस एक ही लेवल पे रखा है। सुप्रीम कोर्ट, हाई कोर्ट, ये सारे जो है हायरार्किकल लेवल पे चलते हैं, बट कोई डिवीजन ऑफ पावर नहीं है, सो that जो लॉ है वो कंसिस्टेंट रह सके। रेदर ज्योग्राफी चेंज हो रही है, कल्चर चेंज हो रहा है, सब चीज़ें ओवरऑल इंडिया इतना वाइड है, सब चीज़ें चेंज हो रही हैं, बट जो जुडिशरी लेवल पे जो पावर्स हैं वो सेम रहनी चाहिए, लॉज सेम रहने चाहिए। इसके लिए जुडिशियल पावर को डिवाइड नहीं किया है। इंटीग्रेटेड जुडिशियल सिस्टम है हमारे पास जिसमें Centre और State लॉ सेम है। फाइन। उसके बाद है हमारे पास Legislative Relations. इसमें क्या है कि territorial extent of central and state legislation. जैसे Centre जो है वो पूरे इंडिया की टेरिटरी को हैंडल करता है, ठीक है, make laws for the whole और any part of India. Territory of India, territory of India मतलब जो भी आइलैंड्स है वो भी इसमें कवर होंगे, कोई फ्यूचर में अक्वायर करता है इंडिया वो सारी टेरिटरी भी कवर होंगे, ठीक है। तो एक्स्ट्रा टेरिटोरियल लेजिस्लेशन है पार्लियामेंट के पास, Centre के पास। फाइन। State लेजिस्लेचर के पास पावर है कि वो विद इन State जो भी टेरिटरी है उसके लिए लॉ बना सकता है। Laws of parliament are applicable to Indian citizens. जो भी Indian सिटीजन विद इन रह रहे हैं, बाहर रह रहे हैं, उनकी जो प्रॉपर्टी है ऑल ओवर the world उसके ऊपर भी जो है पार्लियामेंट के ऑब्लिगेशंस होती हैं। Fine. Restrictions on parliament, parliament के ऊपर क्या रिस्ट्रिक्शंस है, कुछ कुछ स्पेशल एरियाज को लेके हैं। जैसे प्रेसिडेंट जो है वो रेगुलेट करता है फाइव यूटीज को, ठीक है, उसकी पावर प्रेसिडेंट के पास सेंट्रलाइज्ड है rather than going to parliament. तो उसमें क्या है, Andaman and Nicobar islands, Lakshadweep, Dadra and Nagar Haveli, Daman and Diu and Ladakh. Fine. Ladakh और जम्मू एंड कश्मीर जो है वो रिसेंट में यूटी बने हैं, तो Ladakh has been considered under the president power. उसके बाद एक गवर्नर के पास कुछ कुछ पावर्स हैं, जैसे in power to direct that an act of parliament, जो कोई पार्लियामेंट एक्ट बनाती है, कोई लॉ बनाती है, ठीक है, तो गवर्नर डायरेक्ट कर सकता है कि ये हमारा जो स्केड्यूल्ड uh, एरिया है इस State का, उसमें ये अप्लाई करना है, नहीं करना है, उसको एक स्पेशल मॉडिफिकेशन के थ्रू करना है। Because कैसे है कि जो वो स्पेशल एरिया है उसमें कुछ उनके पार्टी मतलब उनके कुछ रूल्स होते हैं, जैसे बहुत सारे ट्राइबल एरियाज हैं वो अपने ट्राइबल लीडर की ही बात सुनते हैं, ठीक है, उनकी चीज़ों को मेंटेन करने के लिए गवर्नर के पास ये स्पेशल पावर प्रोवाइड की गई है कि वो अपनी State के स्पेशल एरियाज को प्रोटेक्ट कर सकता है फ्रॉम that law जो universal towards all the territories implement होता है। उसके बाद एक गवर्नर ऑफ असम के पास भी कुछ पावर्स हैं, वो कैसे है, पार्लियामेंट को डायरेक्ट कर सकता है कि ये ट्राइबल एरियाज के लिए कुछ मॉडिफिकेशन, ऑटोनॉमस रीजन है जो उसके लिए कुछ कुछ मॉडिफिकेशंस करके ये एक्ट लागू होगा, डायरेक्टली हम इम्प्लीमेंट नहीं कर सकते उस एरिया के लिए। फाइन। और the president enjoy same power with respect to tribal areas. कहाँ कहाँ पे, मेघालय, त्रिपुरा एंड मिजोरम। असम का गवर्नर के पास है, बट मेघालय, त्रिपुरा एंड मिजोरम का प्रेसिडेंट के पास है। फाइन। उसके बाद है centre's control over the state legislation. कैसे कंट्रोल करता है? एक तो गवर्नर के पास ये पावर है कि कोई भी बिल आता है उसको रेदर देन पासिंग वो रख सकते हैं प्रेसिडेंट की कंसिडरेशन के लिए। तो उस केस में कैसे होता है, प्रेसिडेंट की वीटो, एब्सोल्यूट वीटो हो जाती है उस पर कि फर्दर उसके ऊपर कोई भी इम्प्लीमेंटेशन करनी है तो प्रेसिडेंट डायरेक्ट उसमें इंटरफेयर कर सकता है। उसके बाद है बिल्स ऑन सर्टेन मैटर्स जो State लिस्ट में इन्यूमरेट किए गए हैं, ठीक है, जो State लेजिस्लेचर ने इंट्रोड्यूस किए थे, बट वो उसके लिए जो सैंक्शन लगता है प्रेसिडेंट उसको पहले एसेंट देता है, अप्रूवल देता है, then only वो State लेजिस्लेचर में पास होते हैं। तो एट the end president के पास, Centre के पास पावर आती है। The centre can direct the state to reserve money bills. कोई भी फाइनेंशियल बिल, मनी बिल्स आते हैं तो उसके रिस्पेक्ट में State Centre जो है इंटरफेयर कर सकता है। कैसे कि State लेजिस्लेचर को बोल सकता है कि पहले प्रेसिडेंट के कंसिडरेशन के लिए रखा जाए, specially in the time of financial emergency. Financial emergency के थ्रू कैसे होता है कि उस टाइम पे State फाइनेंशियल क्राइसिस के थ्रू सफर कर रही होती है, तो उसको जो भी Centre से लोन लेना है या वर्ल्ड किसी ऑर्गेनाइजेशन से लोन लेना है तो Centre के थ्रू ही अप्रूवल होता है। तो फॉर that case कोई भी मनी बिल या फाइनेंशियल बिल पास हो रहा है तो उसको प्रेसिडेंट से, Centre से अप्रूवल लेना पड़ेगा। Constitution has assigned position of superiority, किसको? Centre को, ठीक है। Centre को एक यूनिटरी लेवल का डिफाइन करने के लिए उसको स्पेशल पावर दी गई है ताकि वो बाकी स्टेट्स को मैनेज कर पाए। फाइन। उसके बाद है Distribution ऑफ Legislative सब्जेक्ट्स कैसे किया गया है। हमारे हमारा स्केड्यूल भी इसके कॉरस्पॉन्डिंग है, सेवन स्केड्यूल, उसमें दिया गया है लिस्ट वन टू थ्री। उसमें फर्स्ट लिस्ट है यूनियन लिस्ट, जिसके ऊपर कैसे है कि Centre ही इनएक्ट करता है, State का उसके ऊपर कुछ पर्टिकुलरली हक नहीं है। उसके बाद है लिस्ट टू जो है वो State लिस्ट है, जिसके ऊपर State अपने लॉज एक्ट्स डिफाइन करता है। लिस्ट थ्री जो है कॉन्करेंट लिस्ट है, जिसमें Centre और State दोनों ही एक्ट्स लागू कर सकते हैं, सब्जेक्ट्स लागू कर सकते हैं, बट इन केस ऑफ कोई भी कंफ्यूजन है, कोई भी मिसअंडरस्टैंडिंग है, इन that case कैसे है Centre प्रिवेल करता है, बेसिकली Centre की सुपेरियरिटी रहती है। यूनियन लिस्ट में एक्सक्लूसिव पावर्स हैं विद the parliament. कैसे कैसे सब्जेक्ट्स है, defence, foreign affairs, currency, atomic energy, interstate trade, commerce, census, audit, ये सारी पावर्स आती हैं। और भी बहुत सारे सब्जेक्ट्स हैं, ये मेन सब्जेक्ट्स हैं। पावर टू मेक लॉज, ठीक है, एनी पार्ट, कौन सी territory, any part of territory of India, उसमें यूटीज भी आती हैं, कोई फर्दर एक्वायर करनी है टेरिटरीज वो भी आती हैं, वो सारी चीज़ें। पावर टू मेक लॉज किस सब्जेक्ट पे, रेजिडुरी सब्जेक्ट पे। जे ये जो रेजिडुरी सब्जेक्ट का कॉन्सेप्ट है ये कहाँ से आया? Government of India Act of nineteen thirty five में ये एक्ट था रेजिडुरी पावर का। बट कैसे था, ये तीनों लिस्ट तो ठीक है मेंटेन हो गई, जो रेजिडुरी पावर जो किसी भी लिस्ट में कवर नहीं हुए जो सब्जेक्ट, उसकी पावर कैसे थी, पहले गवर्नर जनरल के पास होती थी। बट लेटर ऑन जब हमारी Constitution बनी, जो ये रेजिडुअरी पावर्स थी वो Centre के पास दे दी। बट यू एस में कैसे होता है कि ये जो रेजिडुअरी पावर का कंसेप्ट है वो State के पास दिया जाता है। मेन इंपॉर्टेंट नेशनल इंपॉर्टेंस वाली चीज़ें दी जाती है Centre के पास, बाकी जो भी रेजिडुअरी पावर्स है वो भी State को दी जाती हैं और State पावर्स भी State के पास होती हैं। फाइन। और कॉन्करेंट लिस्ट में हमारे बावन सब्जेक्ट हैं, उसमें से कुछ कुछ है criminal law and procedure, civil procedure, marriage and divorce, population control, family planning, ये सारी चीज़ें, drugs, newspaper, book and printing press, ये सारी चीज़ें हैं जिस पे टाइम टू टाइम Centre भी इनैक्ट कर सकता है, State भी इनैक्ट कर सकता है। फोर्टी सेकेंड अमेंडमेंट के थ्रू कैसे हुआ कि फाइव सब्जेक्ट जो है कॉन्करेंट लिस्ट में ट्रांसफ़र किए गए फ्रॉम the state list, जिसमें लगा कि Centre भी कुछ इनैक्ट कर सकती है टाइम टू टाइम, वो ट्रांसफ़र किए गए, जैसे education, forest, weights and measures, protection of wild animals and birds. ठीक है, वाइल्ड एनिमल्स एंड बर्ड्स पे हम इतना इंपॉर्टेंस किस लिए देते हैं, because आजकल कैसे एनवायरमेंटल चेंजेस इतने ज़्यादा हो रहे हैं, हम ग्लोबल वार्मिंग की बात कर रहे हैं, तो एट the same time कैसे है कि वाइल्ड एनिमल्स अगर नहीं होंगे तो हमारा फूड चेन, फूड वेब खराब होगा, तो उससे कैसे है कि पूरी हमारी वर्ल्ड लेवल पे ही बहुत सारा क्राइसिस हो सकता है। ठीक है, फूड चेन कंटिन्यू रहनी चाहिए, इस वजह से प्रोटेक्शन ऑफ वाइल्ड एनिमल्स और बर्ड्स इंपॉर्टेंट है, because हम पढ़ते हैं कि बर्ड्स पॉलिनेशन वगैरह के लिए इंपॉर्टेंट है, तो पॉलिनेशन होता है उसी की वजह से हमारी जो फसलें हैं वो ग्रो कर पाती हैं, उसी की वजह से हमारी जो Distribution ऑफ पोलन ग्रेन्स वगैरह वो हो पाती है। तो इस वजह से ये जो protection of wild animals and birds है उसको बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक कंसीडर करके कंकरेंट लिस्ट में बनाया गया है, so that time to time centre और State दोनों इस पे इनैक्ट कर सकते हैं। क्योंकि कुछ कुछ प्रोटेक्टेड एरियाज कैसे हैं पर्टिकुलर State के अंडर आ रहे हैं, ठीक है, तो वो State जैसे आ, कोई पर्टिकुलर एनिमल्स है, जैसे हमारा Indian बस्टर्ड है वो राजस्थान में ही मिलता है, ठीक है, कोई स्पेशल टाइगर है वो हमारे वेस्ट बंगाल में ही मिलता है, तो वो स्टेट्स उसकी ज़्यादा टेक केयर कर सकते हैं। उसके बाद है administration of justice, constitution, organisation of all courts except Supreme Court and High Court. Supreme Court और High Court are higher courts, ठीक है, जो सेंट्रलाइज्ड लेवल पे होती हैं, ठीक है, हाई कोर्ट भी एक State की एक होगी या मल्टीपल State की एक होगी, सुप्रीम कोर्ट तो एक सुप्रीम कोर्ट पूरे आ, इंडिया की है ही, ठीक है, तो बाकी जो भी सेशन कोर्ट्स है, Civil कोर्ट्स है, उसको मैनेजमेंट करना है तो वो भी कंकरेंट लिस्ट के अंडर आता है। वन ज़ीरो वन अमेंडमेंट जो है इसको हम डिटेल में भी पढ़ेंगे। तो वन ज़ीरो वन और एटीएथ अमेंडमेंट ये बहुत इंपॉर्टेंट है। इसमें क्या है, special provision with respect to goods and services tax, ठीक है, जो हमारा जी एस टी आया उसके कॉरस्पॉन्डिंग इसमें सारी डिटेल्स हैं कि पार्लियामेंट और State लेजिस्लेचर के बीच में कैसे कैसे डिवीजन हुआ, ठीक है, State लेवल पे और सेंट्रल लेवल पे। जैसे हम टैक्सेस भरते हैं nine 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 mainly goods पे नाइन परसेंट नाइन परसेंट या जैसे भी उनकी डिवीजन की हुई है। उसके बाद है state list, state legislature, state list जो है second list, exclusive powers in normal circumstances to state होती हैं, बट स्पेशल केसेस कैसे होते हैं, इमरजेंसीज, ठीक है, तो उन केसेस में कैसे होता है कि यूनियन जो है Centre जो है वो इंटरफेयर करता है State सब्जेक्ट्स पे। तो State लिस्ट में कैसे कैसे सब्जेक्ट्स हैं, कुछ कुछ सब्जेक्ट्स बहुत इंपॉर्टेंट है जो हमें लगता है कि शायद कंकरेंट या यूनियन लिस्ट में होंगे, but they are handled by state. तो इन सब्जेक्ट्स को एक बार अच्छे से मतलब गो थ्रू हो जाना, सारे सब्जेक्ट मैंने कुछ कुछ मेंशन किए हैं, ठीक है, तो एक बार गो थ्रू हो जाओगे तो हमें आइडिया हो जाएगा कि ये किसके अंडर आते हैं। जैसे गैम्बलिंग, ठीक है, गैम्बलिंग हमें लगता है कि it's a major issue in India, ठीक है, बैटिंग एंड गैम्बलिंग, बट ये State के अंडर आता है, फाइन। फिशरीज जो है, क्योंकि कुछ कुछ स्टेट्स हैं जो फिशरीज में इन्वॉल्व होंगी, जो हमारे कोस्टल रीजन्स हैं वो इन्वॉल्व होंगे, तो ये State सब्जेक्ट में दिया गया है। Prisons, local government, markets, theatre, sanitization, agriculture, public health, police, ये सारे State के अंडर दिए गए हैं। U Ts are exception because वहाँ पे डायरेक्ट सेंट्रल लॉज लगते हैं। Centre और State के केस में कैसे होता है कि अगर कोई कॉन्फ्लिक्ट हो जाता है तो सेंट्रल लॉ है। एक एक्सेप्शन है, अगर कोई बिल State लॉ प्रेसिडेंट की कंसिडरेशन के लिए रखा गया है और प्रेसिडेंट का एसेंट मिल गया है, in that case state law जो है वो प्रिवेल करेगा over the central law, fine. Otherwise central law he prevail करता है, that is only exception, एक बार याद रख लेना। उसके बाद है parliamentary legislation in state field. जब राज्य राज्यसभा कोई पास करती है रेजोल्यूशन, अगर बोलती है कि ये केस जो है नेशनल इंपॉर्टेंस का है, in that case parliament जो है इंटरफेयर कर सकती है इन State सब्जेक्ट, ठीक है। जो रेजोल्यूशन है वो टू थर्ड मेजोरिटी से पास होना चाहिए। टू थर्ड का मतलब कैसे है कि मेंबर्स प्रेजेंट इन वोटिंग। ये एक साल के लिए इम्प्लीमेंट होता है और एक साल के बाद रिन्यू करते जा सकते हैं इंडेफिनिट टाइम के लिए। इन केस लॉ सीज हो जाता है टू have effect, तो कैसे होगा कि वो सिक्स मंथ्स के लिए रहेगा बिफोर the expiration, ठीक है। Law cease to have effect on expiration of six months after the resolution is not in force. अगर अप्रूव नहीं होता है तो with in six months collapse हो जाएगा। उसके बाद है ड्यूरिंग नेशनल इमरजेंसी कैसे होता है कि parliament obviously unitary powers acquire कर लेती है। इन that case कैसे है कि State लॉज पे भी वो इनैक्ट कर सकती है। जैसे The parliament acquires the power to legislate with respect to goods and services, tax matters, जो भी State लिस्ट में होते हैं वो नेशनल इमरजेंसी के दौरान। The laws become inoperative. कब? जब एक्सपायर हो जाती है नेशनल इमरजेंसी तो सिक्स मंथ्स के विद इन वो भी एक्सपायर हो जाते हैं। When state make a request, अगर स्टेट्स मल्टीपल स्टेट्स जो है वो रिक्वेस्ट लेके आती हैं पार्लियामेंट के पास, Centre के पास कि हमारे ये मैटर को सॉल्व करो, हमारे लिए ये लॉ इम्प्लीमेंट करो, इन that case भी Centre इंटरफेयर करता है और वो लॉ बनाता है, और जो वो रेजोल्यूशन होता है वो उन्हीं स्टेट्स को इम्प्लीमेंट होता है जो रिक्वेस्ट लेके आई हैं, सबके लिए नहीं होता है, फाइन। उसके बाद है इम्प्लीमेंट इंटरनेशनल एग्रीमेंट्स। यहाँ पे कैसे है कि parliament can make laws on any matter on state list अगर इंटरनेशनल लेवल पे कोई इन्वॉल्वमेंट है, ठीक है, कोई फॉरेन में जाता है कोई ट्रीटी साइन करने, उसके लिए किसी State लिस्ट का कोई सब्जेक्ट है वो भी हमें कंसीडर करना पड़ रहा है, तो Centre उस चीज़ में इंटरफेयर कर सकता है और बना सकता है। जैसे कुछ कुछ एक्ट्स बने हैं, जिन Geneva convention act nineteen sixty, anti hijacking act, ठीक है, ट्रिप्स फॉर एनवायरनमेंट प्रोटेक्शन वगैरह, ये सब बने। से है प्रेसिडेंट रूल के कॉरस्पॉन्डिंग कैसे होता है कि State मशीनरी फेल हो जाती है, प्रेसिडेंट रूल लग जाता है, तो सारी पावर सेंट्रलाइज हो सकती है, ठीक है। उन इन that case कैसे होता है कि कोई भी State लिस्ट में से सब्जेक्ट है वो पार्लियामेंट में आएगा और उसके कॉरस्पॉन्डिंग लॉ बन जाएगा, और प्रेसिडेंट रूल खत्म होने के बाद भी वो लॉ इनएक्ट करता रहेगा, अनलेस अनटिल कैसे है कि वो लॉ फेवरेबल नहीं है और उसके लिए कुछ लेटर ऑन उसको रिपील करना पड़ रहा है, what ever, automatically वो आ, चलता रहेगा, ठीक है, ऑटोमेटिकली वो एक्सपायर नहीं होगा, फाइन, इनऑपरेटिव नहीं होगा। उसके बाद कुछ Articles हैं Centre State के जो Legislative रिलेशन से डील करते हैं, जैसे आर्टिकल दो सौ छियालीस ए, ये बाद में ऐड हुआ गुड्स एंड Services टैक्स को लेके। उसके बाद रेजिडरी पावर को लेके दो सौ अड़तालीस नंबर आर्टिकल है, ठीक है। इंटरनेशनल एग्रीमेंट्स को लेके दो सौ तिरेपन Articles है, ये एक बार जस्ट रीड कर लेना, ठीक है। उसके बाद है Administrative Relations, इसमें क्या है, Distribution ऑफ Executive पावर्स। तो Executive पावर्स जो है वो Centre के पास रहती हैं towards the whole India, state की जो है वो State में लिमिट रहती हैं। Centre की एक्सटेंड होल इंडिया पे एक्सटेंड होती है, तो किस किस मैटर में, to the matters on which parliament has exclusive powers, ठीक है, ऑफ लेजिस्लेशन, किस पे है, यूनियन लिस्ट पे। तो यूनियन लिस्ट पे सारे मैटर्स जो है Administrative रिलेशन के वो इनएक्ट हो सकते हैं। To exercise of rights, authority and jurisdiction, कहाँ पे कोई भी ट्रीटी और एग्रीमेंट साइन हो रहा है इंटरनेशनल लेवल पे या सेंट्रल लेवल पे। इन रिस्पेक्ट ऑफ मैटर्स जिसमें पार्लियामेंट और state legislature both have the powers, concurrent list है जो, उसमें भी कैसे है Centre प्रिवेल करता है। अगर State लिस्ट पे कोई है तो उसमें भी कुछ एक्सेप्शंस हो सकते हैं कि पार्लियामेंट इंटरफेयर करे। उसके बाद obligation of states and centre, इसमें क्या है, Constitution ने दो रिस्ट्रिक्शंस प्लेस की हैं, कहाँ पे, Executive पावर ऑफ स्टेट्स पे, ठीक है, सो that centre के पास कुछ पावर्स एक्स्ट्रा जा सकें और State को रिस्ट्रिक्ट किया जा सके। एक तो ये है कि कोई भी पार्लियामेंट अगर लॉ बनाती है वो State में अच्छे से इम्प्लीमेंट होना चाहिए, फाइन, उसके साथ कंप्लायंस होना चाहिए, मतलब State उसके एंटी नहीं जानी चाहिए। सेकंड चीज़ ये है कि अगर State कोई भी Executive एक्शन लेता है तो उसके रास्ते में कोई भी ऑब्स्टेकल नहीं आनी चाहिए to implement in that particular state, as not to impede or prejudice the exercise of executive power, कोई भी बाधा नहीं आनी चाहिए। उसके बाद है आर्टिकल तीन सौ पैंसठ, वो क्या है, related to emergency, where any state has failed to comply to give effect to any directions by state, in that case कैसे है कि वहाँ पे इमरजेंसी लग जाती है या प्रेसिडेंट रूल लग जाता है, तो इन that case जो सारी पावर है वो यूनिटरी लेवल पे Centre के पास आ जाती है। Centre's direction to the state, ठीक है, कैसे Centre डायरेक्ट कर सकता है स्टेट्स को, किस लेवल पे, construction and maintenance of means of communication, ठीक है, ये नेशनल इंपॉर्टेंस क्या है कि सबके पास इंटरनेट की सप्लाई हो, फोन्स की सप्लाई हो, सो that सब जगह को अच्छे से मैनेज किया जा सके। Measures to be taken for the protection of railways, ठीक है, वो Centre प्रॉपर्टी के अंडर आता है, तो जो railways with in the state है उसकी मेंटेनेंस के लिए Centre डायरेक्ट कर सकता है to the state. Provision of adequate facilities for the instruction of language, mother tongue, ठीक है, कैसे कि ट्राइबल एरियाज की जो हमारी उनकी मदर टंग होती है, ठीक है, वो टाइम टू टाइम कैसे एक्सटिंक्ट होते जा रही है, उस चीज़ को प्रोटेक्ट करने के लिए ये बेसिकली दिया गया है कि प्राइमरी स्टेज पे उनको मदर टंग सीखनी ही चाहिए, ठीक है, सो that वो कंटिन्यू होती रहे। उसके बाद है drawing up and execution of specified schemes, कैसे कुछ कुछ वेलफेयर स्कीम्स लगती हैं for farmers, for scheduled areas, tribal areas, ठीक है, वो सारी जो है हमारी Centre डायरेक्ट कर सकता है स्टेट्स को कि अच्छे से इम्प्लीमेंट हो सके। उसके बाद है म्यूचुअल Delegation. Delegation का मतलब ये है कि एक दूसरे को काम सौंपना, ठीक है, म्यूचुअल Delegation ऑफ फंक्शंस। तो कैसे है कि Legislative पावर की जो Distribution है between the centre and state वो बहुत ही रिजिड है, ठीक है। Centre ये नहीं डेलीगेट कर सकता कि अपनी Legislative पावर जो है एक पर्टिकुलर State को दे दो कि हम ये आपको पावर देते हैं कि आप पूरी होल टेरिटरी ऑफ इंडिया के लिए लॉ बना सकते हो, ऐसा तो पॉसिबल नहीं है, राइट। तो parliament to make a law on the state subject, ये है कि सिंगल State रिक्वेस्ट नहीं कर सकती है कि हमारे लिए कुछ लॉ बनाओ, अगर मल्टीपल स्टेट्स इन्वॉल्व है in that case parliament will interfere. Constitution provides for inter government delegation of executive functions so that ये रिजिडिटी थोड़ी ये मिटिगेट uh, हो सके और डेडलॉक की सिचुएशन ना आ पाए, ठीक है। इन that case कैसे है कि वो एक दूसरे के मॉडल्स उठा सकते हैं, कोई इसी State में इम्प्लीमेंट हुआ वो मॉडल State दूसरी State भी चाहती है कि हमारे ऊपर भी इम्प्लीमेंट हो, तो parliament can help in that case. President जो है विद State गवर्नमेंट के कंसेंट के साथ कैसे है कि कुछ Executive फंक्शंस जो है वो रन कर सकती है। गवर्नर ऑफ State जो है वो सेंट्रल लेवल से प्रेसिडेंट की प्लेजर में ही काम करता है, ठीक है, तो वो बेसिकली Centre का एजेंट होता है। इन that case कहते हैं with central government consent entrust to that government of any executive functions of that state. तो बेसिकली वो Centre का एजेंट है टू the state, ठीक है। तो कोई भी चीज़ अगर State में अच्छे से नहीं चल रही है, इन that case governor जो है वो प्रेसिडेंट को रिपोर्ट कर सकता है, सेंट्रल गवर्नमेंट को रिपोर्ट कर सकता है, Centre उसको डायरेक्ट कर सकती है। तो बेसिकली Centre और State Relations मेंटेन रहते हैं। Laws made by parliament on subject of union list जो है वो पास और इम्पोज ड्यूटी कर सकते हैं किस पे, State पे, because obviously centre power prevail करती है, ठीक है। State उस पर कुछ डिटेल डिस्क्रिप्शन दे सकती है फर्दर, बट ऐसा नहीं है कि उसके एंटी जाके कुछ काम करेगी जो पार्लियामेंट के एक्ट्स हैं, ठीक है। उसके बाद है हमारे पास Cooperation between the centre and states. Parliament can provide for कोई भी डिस्प्यूट हो रहा है, जैसे रिवर को लेके रिवर वाटर डिस्प्यूट्स होते रहते हैं, उसके लिए कुछ काउंसिल्स बना सकता है, ठीक है। Centre State कोऑपरेट कर सकते हैं, मल्टीपल स्टेट्स आके बोल सकती है कि हमारा इशू ये सॉल्व करो, ठीक है। जैसे इंटर State काउंसिल का कंसेप्ट आया नाइनटीन नाइंटी में, फर्स्ट काउंसिल सेटअप की गई, ठीक है, प्रेसिडेंट ने उसको एस्टेब्लिश किया सो that ये सारे मुद्दे हैं बिटवीन the particular states वो सॉल्व हो सकें, ठीक है। उसके बाद हमारे पास पार्लियामेंट में फुल फेथ और क्रेडिट देना पड़ेगा कि जो भी वो लॉ सेटअप कर रही है, पब्लिक एक्ट्स बना रही है, जुडिशियल प्रोसीडिंग कर रही है, वो पूरी State पूरी कंट्री के लिए अच्छे तरह से इम्प्लीमेंट हो। कोई भी सुप्रीम कोर्ट फैसला लेती है वो हर जगह इम्प्लीमेंट होता है, whether you are part of one state or other, ठीक है। Parliament can appoint an appropriate authority to carry out purposes of constitutional provisions. Freedom of trade देती है। कॉमर्स और इंटरकोर्स में भी कैसे है, Centre जो है प्रिवेल कर सकता है और दोनों के बीच में कॉपरेशन हो सकता है। जैसे कैसे है कि ट्रेड की फ्रीडम क्यों चाहिए, because कैसे कोस्टल रीजन में फिशरीज होंगी, फाइन, कुछ कुछ रीजन्स हैं जहाँ पे राइस और वीट होंगे, कुछ जगह है जहाँ पे आ, हमारे पास कॉफ़ी की प्रोडक्शन होगी जैसे कर्नाटका एंड ऑल, कुछ जगह है जैसे नॉर्थ ईस्टर्न रीजन है वहाँ पे टी बहुत ज़्यादा होगी, ठीक है। तो वो पूरे इंडिया में उसको आ, सेल मिल सके, ठीक है, सब जगह लोग परचेज कर सके, उसके लिए freedom of trade is very important, ठीक है। तो इस चीज़ों पे भी Centre और State कोऑपरेट करते हैं। All India services, all India services जिसके लिए UPSC के लिए आप Prepare कर रहे हैं, ठीक है, तो उसमें कैसे है कि सेंट्रल Services भी अलग होती हैं, एक State Services भी, सबके PCS वगैरह अलग होते हैं। ऑल इंडिया Services में क्या क्या आता है, I A S, I P S और I F S. तो मेंबर्स जो है वो टॉप पोजीशंस ऑफिशियल्स बनते हैं, फाइन, और वो रिक्रूट और ट्रेन किए जाते हैं बाय the Centre, और जो हैंडल किए जाते हैं बाद में कंट्रोल किए जाते हैं वो Centre और State मिलके करते हैं, फाइन। उसके बाद आर्टिकल थ्री ट्वेल्व जो है वो ऑल इंडिया Services के साथ डील करता है, याद रखना। Of constitution authorises parliament to create new all India services. ऐसा भी है कि टाइम के साथ अगर उसको ज़रूरत पड़ती है तो related to health, related to something else, वो न्यू ऑल इंडिया Services भी बना सकती है। In each of these all India services, जो ये तीन ऊपर I A S, I P S and I F S के लिए हमने Services बनाई है, इरिस्पेक्टिव कि वो कहाँ की है, डिवीजन कैसे है कि एक State को सपोज पचास लोग मिलते हैं, एक State को सिर्फ दो ही लोग मिलते हैं, ठीक है, उनकी डिवीजन कैसे है, फॉर्म अ सिंगल सर्विस, ठीक है, जिनके कॉमन राइट हैं, कॉमन रूल्स हैं, कॉमन नॉर्म्स वो फॉलो करते हैं और उनके पे स्केल्स भी सेम होते हैं थ्रू आउट the country, वो किसी भी रीजन में सर्व कर रहे हो। They help in maintaining high standard of administration, ठीक है, यूनिफॉर्मिटी जो है एडमिनिस्ट्रेशन में वो बनी रहे, because उनकी ट्रेनिंग एक जगह होती है, so that they can be trained कि एक ही रिस्पेक्टिव में सारे लॉ सारी चीज़ें अच्छे से उनको समझाई जा सके, सो that uniformity बनी रहे थ्रू आउट the country, ठीक है। They facilitate liaison, operation, coordination, joint action, ठीक है। Centre कुछ उनको डायरेक्ट कर रही है तो वो सारी ऑल ओवर the states जो है इम्प्लीमेंट हो सके। पब्लिक सर्विस कमीशन कैसे है कि उसके जो चेयरमैन और मेंबर्स होते हैं, ठीक है, वो अपॉइंट तो किए जाते हैं बाय the governor, बस उनको रिमूव जो है वो प्रेसिडेंट ही कर सकता है, उसकी पावर गवर्नर के पास नहीं है, ये याद रखना है। रिमूव्ड ओनली बाय प्रेसिडेंट से मतलब क्या हो जाएगा कि कैसे है कि उनकी रिमूवल इजी नहीं है, फाइन, तो उनके पास कुछ अथॉरिटी रहती है जिसकी वजह से वो पूरी State को एडमिनिस्ट्रेट कर पाते हैं या पूरे अपने एरिया को एडमिनिस्ट्रेट कर पाते हैं, fine. The parliament can establish joint public service commission भी, जैसे कैसे है कि मल्टीपल स्टेट्स बोल दें कि हमारे लिए जॉइंट सर्विस बना दो, कुछ स्मॉल स्टेट्स हैं वो बना देते हैं, ठीक है। तो उन केस में भी जो चेयरमैन और मेंबर्स होंगे वो अपॉइंट भी प्रेसिडेंट के थ्रू होंगे और रिमूव भी प्रेसिडेंट ही कर सकता है, because joint case में गवर्नर जो है अपॉइंटमेंट नहीं कर सकते। U P S C can serve needs of state. अगर U P S C से कोई रिक्वेस्ट करती है State कि हमें भी गाइड करो कि PCS को कैसे रन करना है, ठीक है, उसके लिए क्या क्या सिलेबस होना चाहिए या क्या क्या रूल्स होने चाहिए, तो UPSC उस केस में भी असिस्ट कर सकता है to the states. Integrated judicial system मैंने ऑलरेडी बताया कि सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट जो है वो Centre की तरफ से मैनेज होगा और एक इंडिपेंडेंट सिस्टम है हमारे पास, सो that कैसे है कि इंडिपेंडेंसी रहेगी तो बायसनेस कम होगा और इम्पार्शियल होके अच्छे डिसीजंस, जुडिशियल एक्टिविज्म अच्छे से हो पाएगा, ठीक है। उसके बाद है हमारे पास constitution established and integrated judicial system, जिसमें एक हायरार्की है कि पहले सेशन को Civil कोर्ट्स वगैरह हैं, उसके बाद आप हाई कोर्ट जाते हो, फिर सुप्रीम कोर्ट जाते हो, ये सारी चीज़ें। तो हमारे पास सिंगल सिस्टम ऑफ कोर्ट्स है, ठीक है, जो सेंट्रल लॉज और State लॉज को इम्प्लीमेंट करता है। जो ये सारे लॉज हैं वो हमारे एक सिंगल बुक में ही कवर किए गए हैं। वन सिंगल Constitution है हमारे कंट्री के, ठीक है, State लेवल पे डिफरेंट डिफरेंट Constitution नहीं है। जजेस ऑफ हाई कोर्ट कैसे अपॉइंट किए जाते हैं? प्रेसिडेंट उनको अपॉइंट करता है कंसल्ट करके किसको? चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया को, C J I, and governor of that state, ठीक है। और उनको ट्रांसफर भी किया जा सकता है, रिमूव भी किया जा सकता है बाय the president. तो उस केस में भी कैसे है कि रिमूवल इजी नहीं होगा because president जो है वो हाईएस्ट अथॉरिटी है, ठीक है, किंग हम बोलते हैं टू the country. उसके बाद है parliament can establish a common high court for two or more state, जैसे पंजाब हरियाणा की एक कॉमन हाई कोर्ट है, ठीक है। कोई न्यू State दोबारा बन के आती है from the existing state, in that case कैसे है कि for some tenure of time, ten years twenty years common high court रह सकती है, फाइन। कुछ स्मॉल स्टेट्स को मिला के नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट्स में तो एक कॉमन हाई कोर्ट है, सो that मैटर्स इजीली सॉल्व हो पाए। उसके बाद है हमारे पास Relations ड्यूरिंग इमरजेंसीज। हमने बताया कि यूनिटरी लेवल पे आ जाते हैं। ड्यूरिंग नेशनल इमरजेंसी कैसे होता है कि Centre डायरेक्ट कर सकता है State को on any matters. President rule के थ्रू कैसे होता है कि एक पर्टिकुलर State पे प्रेसिडेंट रूल लगता है तो उस State को कैसे डायरेक्ट करना है वो प्रेसिडेंट बताता है। During operation of financial emergency money bills, financial bills पे जो है Centre की अथॉरिटी हो जाती है रेदर देन State. उसके बाद है अदर प्रोविजन में आर्टिकल तीन सौ पचपन क्या टू ड्यूटीज Centre पे इम्पोज करता है। फर्स्ट एक तो to protect every state against external aggression और इंटरनल डिस्टर्बेंस, ताकि ऐसा ना हो कि कोई रिबेलियन हो जाए, ठीक है, या फिर एक्सटर्नल लेवल पे कोई अटैक हो जाए, in that case centre interfere करेगा, ठीक है। जैसे हमारी जो वॉर्स होती हैं वो फ्रंट्स पे, बॉर्डर्स पे होती हैं, ठीक है, उसमें जम्मू एंड कश्मीर, पंजाब, राजस्थान या फिर नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट्स आती हैं, यू पी आता है, जो भी बॉर्डर्स हमारे टच होते हैं बाकी नेशन से, वहाँ पे अगर डिस्टर्बेंस आती है तो Centre ऑब्वियसली इंटरफेयर करता है। To ensure the government of every state is carried on in accordance with the Constitution, ठीक है। Constitution जैसे भी लॉज बताता है, Constitution में जो भी हमारा बेसिक स्ट्रक्चर है उसके बेसिस पे ही सारे लॉज इनैक्ट होते हैं। गवर्नर ऑफ State जो है वो कौन अपॉइंट करता है? प्रेसिडेंट, और उसकी प्लेजर के लिए ही बेसिकली काम करता है, ठीक है। ही होल्ड्स ऑफिस, जितना टाइम प्रेसिडेंट चाहेगा उतना टाइम रखेगा। ही सबमिट्स पीरियोडिकल रिपोर्ट्स के State में कैसे काम चल रहा है, अच्छे से सारी चीज़ें मैनेज हो रही है या नहीं है, उसकी रिपोर्ट्स भी जो है गवर्नर देता रहेगा। उसके बाद है State इलेक्शन कमिश्नर जो है वो गवर्नर उसको अपॉइंट करता है, बट रिमूव कौन करता है? प्रेसिडेंट करता है, ठीक है। ये सारी चीज़ें एक बार याद कर लेना कि किसको कौन अपॉइंट करता है और कौन रिमूव कर सकता है। इन जनरल केसेस कैसे है कि ये जो हायर अथॉरिटी वाली चीज़ें हैं उसमें प्रेसिडेंट जो है वो रिमूव कर सकता है, और गवर्नर और प्रेसिडेंट में कौन अपॉइंट करता है वो एक बार चेकआउट कर लेना। एक्स्ट्रा कॉन्स्टिट्यूशनल डिवाइसेस कौन से होते हैं, जैसे नीति आयोग है, ठीक है, प्लानिंग कमीशन को छोड़ के नीति आयोग है, non constitutional advisory body, national integration council, different different councils बनी किस लिए, एक पर्टिकुलर सब्जेक्ट को आ, सामने रख के, जैसे कि हेल्थ इश्यूज को, ठीक है, कोई लोकल गवर्नमेंट्स को हैंडल करने के लिए, जोनल काउंसिल्स डिफरेंट जोन्स में, फाइव जोन्स में डिवाइड करके उन डिफरेंट जोन्स को जो है कॉन्फ्रेंसेस रखी सो that अच्छे से मेंटेन हो सके एक पर्टिकुलर टेरिटोरियल एरिया, ठीक है। जैसे डिफरेंट टाइम पे कैसे कॉन्फ्रेंस होती है, गवर्नर की कॉन्फ्रेंस होती है जिसको चेयर किया जाता है बाय प्रेसिडेंट। उसके बाद है चीफ मिनिस्टर कॉन्फ्रेंस होती है जिसको presided over by prime minister, ठीक है, चीफ सेक्रेटरीज की होती है। ऐसे डिफरेंट डिफरेंट काउंसिल्स होती हैं सो that national level पे एक इंटीग्रेशन बना रहे between the centres and state, fine. उसके बाद ये आर्टिकल है जो Centre State Administrative Relations के साथ डील करते हैं। बेसिकली ये जो रिपील किए गए हैं वो मैंने सिर्फ एक कंटिन्यूएंसी के लिए लगाए हैं, अदरवाइज रिपील वाले देखने की ज़रूरत नहीं है। और बाकी सारे एक बार रीड आउट कर लेना। और आर्टिकल टू सिक्सटी वन जैसे इंपॉर्टेंट पब्लिक एक्ट्स, रिकॉर्ड्स और जुडिशियल प्रोसीडिंग के साथ डील करते हैं। और आर्टिकल टू सिक्सटी थ्री जो है वो इंटर State काउंसिल के साथ फर्स्ट कब बनी थी, नाइनटीन नाइंटी में सेटअप हुई थी, ठीक है। That's all for this lecture. Part two में हम नेक्स्ट कवर करेंगे जो चीज़ें हैं Financial Relations के साथ या जो भी रेजोल्यूशंस आए। Like, share, subscribe to the channel, stay tuned to the Coursity. Bye.